हेलो दोस्तों, तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं यूनिट थ्री का सेशन नंबर वन, जो कि है stock levels in retail stores. So हम लोगों ने इसका पार्ट वन ऑलरेडी कवर कर लिया है। अगर आप लोगों ने वो पार्ट वन नहीं देखा तो जाइए पहले वो देखिए, क्योंकि हमने उसमें बहुत सारे टॉपिक्स कवर कर लिए थे। जैसे कि मैं बता देता हूँ, मीनिंग ऑफ स्टॉक लेवल्स हमने कवर कर लिया था, stock levels in retail store cover कर लिया था, टाइप्स ऑफ स्टॉक लेवल्स कर लिए थे हम लोगों ने। अब जो जो टॉपिक्स बच गए थे, like how to check stock levels, need for managing stock level in retail and fill in the blanks and MCQ and true और फॉल्स। सो ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम लोग कवर करके चलेंगे, देन उसके बाद ये वीडियो एंड हो जाएगी। तो बिना आपका टाइम वेस्ट करते हुए चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो जो चीज़ें हमारी पार्ट वन में रह गई थी उन्हें करके चलते हैं। सो दोस्तों, आज की वीडियो का जो फर्स्ट टॉपिक है वो है how to check stock levels. तो चलिए इस टॉपिक को पढ़ते हैं और समझते हैं। Any business that holds a stock of item for sale, whether for general public और other businesses, keeps an accurate record of all items in hand. तो इस पूरी लाइन में इन्होंने बताया है एनी बिजनेस यानी कि एनी बिजनेस यानी कि कोई भी ऐसे business that holds a stock of stock of item hold करते हैं अपने पास, जो कि वो सेल कर सेल करने के लिए रखते हैं, ठीक है। वेदर फॉर जनरल पब्लिक, या तो वो सेल करेंगे जनरल पब्लिक को, या फिर वो सेल करेंगे अदर बिजनेसेस को, या फिर किसी और बिजनेसेस को वो सेल करेंगे। Keeps an accurate record of all items in hand. तो इन्होंने कहा कि कोई भी business that holds a stock of items for a sale, जो कि वो सेल करने के लिए अपने पास जो आइटम रखते हैं, वो चाहे जनरल पब्लिक को सेल करे या फिर अदर बिजनेसेस को सेल करे, उनको एक एक्यूरेट रिकॉर्ड रखना पड़ता है वो सारे आइटम्स का अपने पास, ठीक है। इस पॉइंट में इन्होंने ये बताया। नेक्स्ट पॉइंट में ये क्या बताते हैं, the stock levels also called inventory. तो जो स्टॉक लेवल्स होते हैं ना, उसे हम एक और नाम से जानते हैं इन्वेंट्री, ठीक है। स्टॉक लेवल्स ऑल्सो कॉल्ड क्या, inventory, can be checked by the using variety of methods. तो मैंने पहले ही आपको बताया था देयर आर मैनी मेथड्स जिसकी जरिए जिसके ज़रिए हम लोग क्या स्टॉक लेवल्स को चेक कर सकते हैं। और इन्होंने क्या बताया यहाँ पे, खास चीज़ क्या बताई है इन्होंने, the stock levels also called inventory. हम इसे इन्वेंट्री के नाम से भी जानते हैं स्टॉक लेवल्स को, ठीक है। तो दूसरा नाम अगर मैं कहूँ स्टॉक लेवल का हो जाएगा इन्वेंट्री।
तो चलिए अब देखते हैं जो भी इनके मेथड्स हैं, जो भी स्टॉक लेवल को चेक करने के मेथड्स हैं, उन्हें उन्हें देखते हैं। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं देर आर थ्री मेथड्स। एक तो स्टॉक लेजर मेथड है, बिन कार्ड मेथड है, कंप्यूटराइज्ड मेथड है। तो एक एक मेथड को समझते हैं। तो पहले हम समझते हैं ये बिन कार्ड मेथड सिंपल सा है। इसमें क्या होता है देखिए, इसमें कुछ, इसमें क्या लिखा है पहले इस पढ़ लेते हैं। It is use to keep a track of number of items. तो बेसिकली ये कुछ खास ज़्यादा मेथड नहीं होता है। इसमें सिंपल सा एक कार्ड टाइप का हम बना देते हैं, उसमें डिटेल्स लिखी रहती है और उसमें हम लोग बेसिकली सारी चीज़ें रिकॉर्ड करके चलते हैं। लाइक हमारे पास इतना स्टॉक है, इतना आइटम आए, इतने गए, ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें रिकॉर्ड करके चलते हैं बिन कार्ड वाले मेथड में। सो नेक्स्ट जो है हमारा कंप्यूटराइज्ड मेथड, इसमें क्या होता है देखिए, इसमें क्या लिखा है पहले वो पढ़ लेते हैं। Computerised stock checking system are used by businesses which wish to have a continually update list of available stock. तो इसमें क्या होता है, कंप्यूटर बेसिकली कंप्यूटर पे सारी की सारी चीज़ें हम स्टॉक को चेक करते हैं और ये कंप्यूटराइज्ड होता है जो कि स्टॉक को चेक करता है। और ये यूज़ किए जाते हैं किन बिजनेसेस के ज़रिए। System are used by businesses which wish to, जो विश करते हैं क्या, have a continually update of list available stock, जो कंटिन्यूअली अपडेट करते रहते हैं अपने लिस्ट में, लाइक स्टॉक उनका तुरंत तुरंत चेंज हो जा होता रहता है लाइक कंटिन्यूस बेसिस पे। तो ये लोग आ, ये वाला सिस्टम फॉलो करते हैं, ठीक है। अब बचता है स्टॉक लेजर सिस्टम। इसमें क्या होता है, इस वाले मेथड से कैसे चेक करते हैं, चलिए इसे पढ़ते हैं पहले। Stock ledger keeps the information of the stock and amount of stock inventory. तो ये बेसिकली ये क्या करता है, इंफॉर्मेशन रखता है अपने पास किसका, हाँ, जो भी स्टॉक है, जो भी आइटम्स है उनकी, और जो भी स्टॉक उस उनके जो अमाउंट है, अमाउंट और बेसिकली आइटम्स, टोटल क्वांटिटी और अमाउंट्स, इन दोनों को ये एक इन दोनों को रिकॉर्ड करता है, ठीक है। तो ये और चीज़ें कैलकुलेट करने में भी हेल्प करता है। It also helps in calculating the percentages of vendor, pricing, sales and profits. I hope आपको ये तीनों के तीनों मेथड्स अच्छे से समझ में आए हो। तो इसमें आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना, बस आपको यह पता होना चाहिए कि कितने मेथड्स होते हैं स्टॉक लेवल्स को चेक करने के। एक तो स्टॉक लेजर हो गया, बिन कार्ड हो गया, कंप्यूटराइज मेथड हो गया। तो there are three methods, so जो कि ये आप लोगों को समझ में आ गए होंगे आई होप. सो दोस्तों, हमारे इस सेशन का लास्ट टॉपिक बच रहा है जो कि need for managing stock level in retail store. तो बेसिकली इसमें हम ये जानने वाले हैं आखिर नीड क्या है या फिर इम्पोर्टेंस क्या है बेसिकली हम लोगों को स्टॉक लेवल को मैनेज करने की। तो चलिए हर एक पॉइंट को समझते हैं और सब जानते हैं क्यों ज़रूरत है हमें स्टॉक लेवल को मैनेज करने की एक रिटेल स्टोर में।
It helps in managing the current stock levels, ordered items and product as well as ones already sold. तो इसमें बेसिकली बता रहा है ये मदद करता है करंट स्टॉक लेवल्स को मैनेज करने में। अगर हमारे पास कुछ गुड्स पहले से ही हैं तो हम कम गुड मंगवाएंगे। अगर हम लोगों ने क्या कर दिया, देखो order items and products as well as ones already sold, अगर हमने किसी प्रोडक्ट को सेल कर दिया तो वो हमारे पास रहेगा नहीं हमारे रिटेल स्टोर में, तो हम उसे ऑर्डर कर लेंगे। सिंपल सा ये स्टॉक लेवल को मैनेज कर, मैनेज करने में हमारी बहुत हेल्प करता है। अगर कोई गुड है नहीं तो हम उड़े, उसे ऑर्डर कर लेंगे। अगर हमारे पास कोई गुड है या प्रोडक्ट है तो हम उसे ऑर्डर नहीं करेंगे, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट पॉइंट में क्या बता रहा है, it provides a constant supply of products to fulfil customer demand. तो देखिए अगर हम बेहतरीन तरीके से स्टॉक लेवल को मैनेज करेंगे और एक अच्छा मैक्सिमम लेवल तक हम मैनेज करके रखेंगे और मिनिमम या फिर अन-, मिनिमम से भी नीचे नहीं जाएंगे, डेंजर लेवल पे नहीं जाएंगे, तो क्या होगा, कस्टमर की जो भी डिमांड है हम उसे फुलफ़िल कर पाएंगे और उसे सेटिस्फाई कर पाएंगे। सो ये हेल्प करता है कांस्टेंट सप्लाई ऑफ प्रोडक्ट्स को फुलफ़िल करने में। नेक्स्ट पॉइंट में क्या बता रहा है, it also customer retention, it sorry sorry it allows customer retention. तो देखिए रिटेंशन का मतलब वही होता है, कस्टमर को आपके दुकान मतलब आपसे अटैच करके रखेगा, मतलब कस्टमर आपकी दुकान से जाएगा नहीं। लाइक कोई कस्टमर आपके पास आया कुछ परचेज़ करने और आपके पास कोई प्रोडक्ट नहीं है जो वो परचेज़ करने आया है, तो वो कस्टमर बेसिकली किसी और शॉप से परचेज़ कर लेगा। बट आपके पास वो प्रोडक्ट अच्छे से आपने मैनेज किया है स्टॉक लेवल और वो प्रोडक्ट आपके पास है, जब कस्टमर वो परचेज़ करने आया तो आप उसे बेसिकली ईजिली सेल कर पाओगे। तो कस्टमर आपकी दुकान से लेगा वो प्रोडक्ट, ना कि किसी और की दुकान से। तो कस्टमर आपसे ही अटैच रहेगा एक तरीके से, ठीक है, वो कस्टमर आपका बन के रहेगा। इन द सेंस, हाँ सिंपल वे में कहूँ तो, अ, वो कस्टमर आपका लॉयल बन जाएगा सिंपली, और कुछ नहीं। नेक्स्ट पॉइंट में क्या बताया है, customers convert into loyal customer by handling stock levels. तो देखिए मैंने अभी ऊपर बताया था कस्टमर क्या होगा, लॉयल हो जाएगा। तो अगर आप बेहतरीन तरीके से स्टॉक लेवल को मैनेज करते हैं अपने रिटेल स्टोर में, तो आपका जो भी कस्टमर है वो नॉर्मल कस्टमर, कस्टमर से एक लॉयल कस्टमर में कन्वर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट में क्या बताया है, it monitors order levels which indicates the owner and manager to order before the stock ends. तो बेसिकली इस वाले पॉइंट में ये बता रहा है, लाइक आपके शॉप में कोई स्टॉक पड़ा था, जैसे ही आ, वो स्टॉक ख़त्म होने वाला होगा उससे पहले ही हमें आइडिया लग जाएगा अगर हम लोगों ने बेहतरीन तरीके से स्टॉक लेवल को मैनेज किया है तो, तो हम तो एंड होने से पहले ही उस स्टॉक के हम दोबारा रीऑर्डर कर लेंगे, वही रीऑर्डर वाला लेवल वाला हम ये सिस्टम यहाँ यूज़ कर लेंगे, ठीक है। तो बेसिकली स्टॉक एंड होने से पहले ही हम इसके ज़रिए स्टॉक को हम दोबारा फुलफ़िल कर पाएंगे अपने रिटेल स्टोर में और कस्टमर की डिमांड को सेटिस्फाई कर पाएंगे।
नेक्स्ट क्या बता रहा है, it avoids over stocking and under stocking position of goods in retail store. तो बेसिकली इसकी मदद से अगर हम बेहतरीन तरीके से मैनेज करेंगे तो ओवर स्टॉकिंग को भी हम डील कर पाएँगे और अंडर स्टॉकिंग के साथ भी हम डील कर पाएँगे। तो इन दोनों सिचुएशन को हम क्या कर पाएँगे, अवॉइड। सो ये हमारा लास्ट टॉपिक था जो कि अभी ख़त्म हो चुका है। अब चलिए हमारे जो भी इसके, अ, चेक योर प्रोग्रेस के क्वेश्चन आंसर हैं उन्हें देखते हैं। सो चेक योर प्रोग्रेस का part A fill in the blanks. चलिए इसका फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं और सॉल्व करते हैं। Everything which is use to make products, provide services and to run business is part of dash. तो ये लाइन ऐसा नहीं लग रहा हम लोगों ने पढ़ी हुई है। Everything which is use to make product, जो कि प्रोडक्ट बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं, सर्विस प्रोवाइड करने के लिए भी यूज़ की जाती है और एक बिजनेस को रन करने के लिए यूज़ की जाती है, वो पार्ट होती है किसका, डैश। सो हम लोगों ने इसका आंसर क्या पढ़ा था, हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा था। इसका आंसर क्या होगा, स्टॉक। इसका आंसर हो जाएगा स्टॉक। आई होप आपको याद होगा, हम लोगों ने स्टॉक पढ़ा था। मैं आपको दिखा देता हूँ, रुक जाइए। यहाँ देखिए, everything which is use to make products, provide services and to run business is a part of stock. So answer क्या हो जाएगा यहाँ पे, स्टॉक, फर्स्ट वाले क्वेश्चन का। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है, dash level provides a steady. Steady मतलब होता है यहाँ पे प्रॉपर, ठीक है, proper supply of products to satisfy customer needs. So इसका आंसर बुक में तो मिनिमम दे रखा है, minimum level provides a steady supply of products to satisfy customer needs. So मेरे हिसाब से तो ठीक ही है मिनिमम, बट मेरे हिसाब से मैक्सिमम होना चाहिए था। कोई नहीं, बुक ने दिया है क्या, minimum level provides a steady यानी कि proper supply of products to satisfy customer needs. तो मिनिमम लेवल इसका आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट पार्ट पे चलते हैं हमारे चेक योर प्रोग्रेस के। सो नेक्स्ट पार्ट जो है वो है हमारा fill in the blanks, sorry MCQ questions. So next part क्या है हमारा, पार्ट बी है MCQ questions. So first question क्या है एमसीक्यू का, stock ledger is dash. So option क्या क्या है देखते हैं।
Use to track amount of stock, ये यूज़ किए जाते हैं अमाउंट को ट्रैक करने के लिए। Bill of, bill of century, bill of century होता है, ऐसा कुछ हमने पढ़ा भी नहीं है भाई। बोथ ए एंड बी या नन ऑफ दिस। सो देखिए भाई नन ऑफ दिस तो होंगे नहीं, बोथ ए और बी भी नहीं होगा क्योंकि हम लोगों ने ये बिल ऑफ सेंचुरी कुछ टाइप का हम लोगों ने पढ़ा है नहीं। सो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, A, use to track the amount of stock. Next question क्या कह रहा है, Bin card is a document. Bin card एक डॉक्यूमेंट है किस चीज़ का, यूज, यूज की जाते हैं वेयर हाउस में, सही है। यूज़ किए जाते हैं इन्वेंट्री में, सही है। सो इसका आंसर हो जाएगा C, both A and B. ठीक है, चलिए अब देखते हैं थर्ड क्वेश्चन को। सो थर्ड क्वेश्चन क्या बता रखा है, minimum stock level means, minimum stock level का मतलब क्या होता है। फर्स्ट ऑप्शन क्या दे रखा है, क्वांटिटी इज़ नॉट नेसेसरी, ऐसा कुछ तो हम लोगों ने पढ़ा नहीं था। Quantity must be maintain in handle all times, उतनी क्वांटिटी होनी चाहिए ताकि हम हैंडल कर चाहें, कर सके ऑल टाइम्स, ये कुछ लग रहा है। क्वांटिटी एट सर्टन लेवल, ये तो हमने पढ़ा नहीं था, सो ये भी नहीं होगा। सो ये तीनों नहीं होंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा सही। ठीक है, चलिए अब देखते हैं हमारा फोर्थ क्वेश्चन को। Danger level means, danger level, danger level means क्या होता है, एक्यूरेट लेवल, ये तो होगा नहीं। रिप्लेनिश स्टॉक, पता नहीं क्या है भाई, ये तो अलग ही नाम है, ये तो होगा नहीं हमारा। नन ऑफ दीज भी नहीं होगा। सो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, C, below stock level. Danger level means क्या होता है, बिलो स्टॉक लेवल। फिफ्थ हमारा क्या है, store operation assistants work is to, उसका वर्क क्या होता है। पहला, constantly to observe the stock levels, उसे बार बार चेक करना पड़ता है स्टॉक लेवल्स को। सो हाँ, इसका आंसर ए हो जाएगा। और भी ऑप्शन देख लेते हैं। नो नीड टू ऑब्जर्व, भाई ये तो होगा नहीं। Observe once in a year, एक बार ही देखना है, ऐसा तो होगा नहीं। नन ऑफ दिस भी नहीं होगा। सो ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, ए सही। सिक्स, सिक्स क्वेश्चन क्या है, स्टॉक मीन्स, स्टॉक का मतलब क्या होता है भाई, making products and to and store into warehouse, product बनाना और उसे स्टोर करना वेयर हाउस में। नहीं, ऐसा कुछ तो हम लोगों ने पढ़ा नहीं स्टॉक के बारे में। एनी सर्विसेज, सर्विसेज ऐसा कुछ भी हमने देखा नहीं, हमने ये देखा था C, make products, provide services और टू रन बिजनेस। सो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सी।
चलिए अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट नेक्स्ट जो पार्ट है हमारा सी ट्रू एंड फॉल्स। चलिए देखते हैं क्या सच है और क्या झूठ है। सो फर्स्ट हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है हमारा, recording level lies between minimum level and maximum level. तो ये कह रहा है रीऑर्डरिंग, सॉरी रीऑर्डरिंग जो लेवल होता है, ये जो रीऑर्डरिंग लेवल है ये मैक्सिमम लेवल और मिनिमम लेवल के बीच में लाई करता है। तो हाँ सही कह रहे हैं भाई, ट्रू आंसर हो जाएगा इसका। सेकंड स्टेटमेंट क्या कह रही है, the stock levels are also called inventory control. तो हम लोगों ने ये तो पढ़ा था, स्टॉक लेवल्स को हम लोगों ने क्या पढ़ा था, इन्वेंट्री पढ़ा था, इन्वेंट्री कंट्रोल नहीं पढ़ा था। एक बार देख लेते हैं हम लोग, स्टॉक लेवल्स कहाँ गया, कहाँ गया, देखिए stock levels also called inventory, inventory control नहीं पढ़ा था हम लोगों ने, ठीक है। सो आंसर इसका क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। सो सेकंड वाले का ऑप्शन का क्या हो जाएगा, the stock levels are also called inventory control. यहाँ पे कंट्रोल नहीं होता, ओनली इन्वेंट्री होता तो तो ट्रू था, बट यहाँ पे कंट्रोल आ गया इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, फॉल्स। अब देखते हैं, चलिए थर्ड स्टेटमेंट क्या है, a lack of items in store forces the customers to look elsewhere. इसका मतलब ये क्या कह रहा है ये स्टेटमेंट, अगर आपके दुकान, दुकान में या सॉरी आपके शॉप में कम प्रोडक्ट या आइटम्स हैं तो बेसिकली कोई भी कस्टमर कहीं और चला जाएगा लेने। तो ये सही कह रहा है, सही है, ट्रू सर। फोर्थ स्टेटमेंट क्या कह रहा है, a win card is, a win card is a software. भाई सॉफ्टवेयर कहाँ से पढ़ लिया हम लोगों ने, हम लोगों ने कंप्यूटर में जो कंप्यूटर होता है वो होता है ना सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, तो विन कार्ड तो कार्ड होता है, तो ये फॉल्स हो जाएगा, ऐसे ही देखते के साथ ही पता चल गया। फिफ्थ क्या है हमारा, stock levels are not required for an efficient and effective control of material. ये स्टॉक लेवल्स का रिक्वायर्ड नहीं होता है एफिशिएंट एंड इफेक्टिव कंट्रोल के लिए, ये भी फॉल्स हो गया भाई, होता है इफेक्टिव और एफिशिएंट कंट्रोल के लिए रिक्वायर्ड स्टॉक लेवल्स। सो ये हमारा क्या हो जाएगा, false, fifth statement. Six statement क्या कह रहा है, under stocking में lead to dissatisfaction of customers. So ये ट्रू है, अंडर स्टॉकिंग क्या करता है, डिससेटिस्फैक्शन करता है कस्टमर को।
सेवन्थ स्टेटमेंट क्या कह रहा है, when quantity of goods is not available till certain level then the fresh order is to send. So इसका आंसर भी ट्रू हो जाएगा। देखिए स्टेटमेंट एट क्या कह रही है, चलिए देखिए। Stock level refers to the different levels of stock which are required for an efficient and effective control of goods. तो ये कह रही है कि स्टॉक लेवल रेफर्स करता है, मतलब स्टॉक लेवल का मतलब होता है different level of stock which are जो कि रिक्वायर्ड होता है एफिशिएंट और and effective control of goods के लिए। सो सही है, सो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रू। नेक्स्ट जो पार्ट है हमारा D, short answer questions. So आप लोगों ने अगर ये पूरी वीडियो जो भी हमने पार्ट वन और PART-2 बनाई है इस सेशन से रिलेटेड देखी होगी तो आप इजीली इन तीनों क्वेश्चन को हैंडल कर पाओगे और सॉल्व कर पाओगे। और इफ़ आप चाहते हो कि नेक्स्ट जो सेशन आए उससे हम पार्ट डी भी सॉल्व करवाएँ, आप, आपको पार्ट डी के आंसर भी हम आपको बताएँ, तो आप कमेंट कर देना। हम नेक्स्ट जो भी सेशन हम अपलोड करेंगे उसके ज-, उसके साथ हम लोग क्वेश्चंस आंसर भी, हाँ, ये जो शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस हैं वो भी हम, हाँ, ऐड कर देंगे। और इफ़ कोई भी फीडबैक देना हो हमसे रिलेटेड और कोई भी आपको इनकन्वीनियंस हो एज अ फीडबैक आप लोग हमें कमेंट कर देना जो भी आप फीडबैक देना चाहते हो। और अभी तक आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा, थैंक यू सो मच। और अगर आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और हो सके तो अपने दोस्तों को शेयर करो सो that उनकी भी हेल्प हो जाए, और हो सके तो लाइक कर देना इस वीडियो को। Thank you so much.